हेलो दोस्त, welcome to my YouTube channel topic health D. सोचो कि अगर आपके घर पे कोई अच्छे अच्छे डिश बने हो, अच्छी अच्छी चीज़ें बनी हो और आप कहीं बाहर से आते हो और एकाएक आपकी नज़र पड़ती हो उस डिश पे, उस सामान के ऊपर, और आपके मन में ये चलने लगता हो, हो अभी खाऊंगा यार तो फिर चार बार जाना पड़ेगा, पेट नहीं सही है, क्या करूं यार, देख के तो लालच लग रही है कि कितना जल्दी पेट के अंदर जाए, माक्सम जेर कर लीजिए, कोई एकदम ठंडक पहुंच जाए। लेकिन वही प्रॉब्लम आपको हमेशा सताती है कि पेट साफ नहीं होता। अगर हम खा लेंगे उस चीज को गलती से तो चार बार शौचालय की तरफ जाना पड़ेगा। तो हाय दोस्त, मैं हूं दिनेश, आज मैं यही बात करने वाला हूं, आखिर यार ये पेट खराब क्यों होता है, लोगों को खाना हजम क्यों नहीं होता, उनका डाइजेशन सिस्टम खराब क्यों है, उन्हें उल्टी डकारें क्यों आती हैं, ऐसा क्या उनके साथ हो रहा है, कौन सी गलती वो लोग कर दिए हैं जो कि उन्हीं के साथ हो रहा है। तो चलिए दोस्त, हम video को शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले एक छोटी सी बात आपको अपने बारे में बता दूं दोस्त, माइंड ब्लोइंग लगेगा। 24 घंटे पहले की बात है, पीछे जाइए बैक में, 24 घंटे पहले मेरी भी तबीयत बिगड़ चुकी थी, थोड़ा थोड़ा लग भी रहा होगा, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। माँ की कसम कसम खा के कह रहा हूँ, एक भी अंग्रेजी टेबलेट, एक भी चीज़ें मैंने खाया नहीं है बाहर से, और fit किया हूँ अपने आप को, 75% ठीक हूँ। जानते हो क्या प्रॉब्लम थी? सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार, मतलब कि एकदम पूरा यार। अब आप लोग बोलोगे अरे भैया तुम तो बहुत बड़े आयुर्वेदाचार्य बनते हो, फिर तुम्हारा तबीयत कैसे खराब हो गया? दोस्त मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है हर किसी की ज़िंदगी में। मेरे ज़िंदगी में भी एक चीज़ ऐसा, एक लॉजिक है, जानते क्या, अगर मैं सुबह में लेट सो के उठूँ छः बजे सात बजे, तो लेट बरस भी करूँगा, लेट शौच शौचालय भी जाऊँगा, तो बरस जो मेरी लेट होगी आठ बजे नौ बजे, वही मुझे दिक्कत करती है। अगर मैं बरस ना करूँ तो कोई टेंशन नहीं, अगर मैं बरस कर लिया तो पक्का तबीयत खराब होना ही होना है। बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था यार, इतना परेशान हो गया था कि मैं बता भी नहीं सकता दोस्त, बहुत ज़्यादा। फिर जानते हो कैसे ठीक किया? काढ़ा, अदरक का, लौंग का, इलायची डलवाया, उसमें नमक डलवा करके, काली मिर्च, उसका काढ़ा तीन तीन चार चार बार दिन में पिया, ठीक है। रात को और दिन में 24 घंटे में 5 से 7 बार अपने तौले, पैर के तलवे में सरसों का ऑयल लगा के ऐसे ऐसे रगड़वाता था इस तरीके से, तब जाके इस कंडीशन पे आप लोगों के सामने खड़ा हूं। तो चलिए इसके बारे में बात ना करेंगे, हम बात करते हैं इसके बारे में कि आपका जो जो डाइजेशन खराब, उल्टी डकारें आती हैं, पेट साफ नहीं होता है, जी मचलाता है, हड़बड़ाहट सी लगती है, एक बार खाते हो चार बार जाते हो, डाइजेशन सिस्टम एकदम खराब, यानी कि लीवर की वाट लगा चुके हो। तो तीन कारण इसके होते हैं दोस्त, आपका लीवर का वाट कैसे लगा, डाइजेशन सिस्टम आपका खराब कैसे हुआ, इसके तीन कारण हैं, जानते हैं। पहला कारण जो है दोस्त वो है कि आपने अपने लीवर की वाट लगाया है। बहुत से लोग बोलेंगे कैसे, अगर मैं कहूं कि आपने अपने लीवर का वाट लगा दिया तो बहुत से लोग ये मुझसे बोलेंगे दिनेश भाई कैसे? हस्त मैथुन करके। वाकई में दोस्त इसको नजरअंदाज मत करना, मैं आज बहुत फैक्टुअली चीज बता रहा हूं आपको, ये चीज आपको बार-बार किसी video में नहीं मिलेगा। हस्त मैथुन करके आपने अपने शरीर की और पाचन क्रिया की वाट लगा दी है। जो दूसरी चीज है दोस्त, दूसरी चीज है आप बचपन से ही गरम मसाले, फास्ट फूड वाली चीजें दबा दबा कर रेलते हुए, चबाते हुए, दाबते हुए चले आ रहे हो बचपन से ही। आठ साल दस साल की एज आपकी हुई, मार्केट में गए, चाउमीन चाट पिज्जा बर्गर देखा, मिल जाता, मम्मी मुझे खाना है उसे। अब मम्मी तो क्या भैया बच्चे की खुशी देखेंगी, लाओ अंकल जी समोसे दे दो बेटे को, चाउमीन दे दो, चाट दे दो, पिज्जा, बेटा ठूस रहा है, ठूस रहा है, ठूस रहा है। किसी भी डॉक्टर से पूछना कम उम्र से दोस्त, अगर कम उम्र से आप फास्ट फूड, गर्म मसाले, गर्म चीजें अगर सेवन करना शुरू कर देते हैं तो आपका डाइजेशन उतना अच्छा नहीं रहेगा। ये दूसरी बात हुई। तीसरी बात जो मैं करने वाला हूं, तीसरी बात है दोस्त, आपका खाने, नहाने, उठने, बैठने, सोने, जागने कुछ भी नियम सही नहीं है। ना आपका समय सोने का ठीक है, न नहाने का, न जागने का, न उठने का, न बैठने का, न खाने का, न पीने का, कोई भी समय, कोई भी सीमा, कोई भी नियम आपने बनाया नहीं है। बस अलगर्जों की तरह जैसे आप कोई भी हैंगर पे कपड़े लटके होते, जो मर्जी में आया पहन लिया, सेम वही कंडीशन से आप अपनी जिंदगी जी रहे हो। आपको ये नहीं पता है कि मैं अपना दिनचर्या चलाऊं कैसे, मेरी शरीर की रूटीन में कैसे बनाऊं, ये आपको पता नहीं है। बस भैया जैसे आपको दिल में आया रेलते हुए चलते हुए चले जा रहे हो, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं अब इसके इलाज के बारे में। अगर ये चीजें हैं तो इसका इलाज सुन लो दोस्त, ठीक है। इलाज बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे सुन के जाना। पहली चीज जो है दोस्त, पर जितना बताया सब में आपको बदलाव लाना है। जितनी सारी चीजें हमने बताई है, ये वो ऊपर की तीनों चीजें जो आपने सुना है उन सब में आपको बदलाव लाना है। देख लेना दोस्त, 50% मामला तो तभी वहीं से समाधान हो जाएगा। बच्चा 50% तो आगे बढ़ते हैं। आंवले का जूस प्लस एलोवेरा जूस पीना, Video link डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कैसे पीना है video आपको मिल जाएगा, जाके video देख लेना, ठीक है। आंवले का जूस प्लस एलोवेरा जूस कैसे लेना है आपको मिल जाएगा। बहुत माइंड ब्लोइंग टॉपिक है दोस्त, उसे जरूर फॉलो कर लेना, आपकी डाइजेशन सिस्टम जरूर मेंटेन होगी। तीसरी जो चीज है दोस्त, एक गिलास पानी में आधा चम्मच से कम अंबा हल्दी लेना। जैसे सुबह सो के आप उठे, सोकर जैसे ही आप उठते हैं तुरंत एक गिलास गर्म पानी लेना। अंबा हल्दी आपको पंसारी की दुकान पे मिल जाएगा, हर किराना स्टोर पे नहीं मिलता ये। पंसारी की दुकान पर से आप एक चम्मच, एक चम्मच तो वो नहीं देगा, 150 ग्राम 20 ग्राम जितना आपकी आवश्यकता है ले लेना, और आधे चम्मच से थोड़ा कम उसे एक गिलास गुनगुने पानी में अंबा हल्दी डाल करके चला देना, उसे पी लेना सुबह खाली पेट। डाइजेशन सिस्टम बहुत ही शानदार होगा दोस्त। चौथी जो चीज है दोस्त, सोते समय गुनगुना पानी पीकर सोएं और उठते समय भी पिएं।
सोते समय भी आपको गुनगुना पानी पीकर सोना है एक गिलास, और उठते समय भी गुनगुना पानी पीकर उठना है आपको। ये बहुत माइंड ब्लोइंग है दोस्त, इसे फॉलो भी कर लेना। और लास्ट में पांचवी जो चीजें हैं दोस्त, वो है आपको अपने आहार में परिवर्तन करना हो। खट्टी चीजें, गरम मसाला, फास्ट फूड, लाल मिर्ची, ये सब तगड़ी चीजें आपको नहीं खानी होंगी, जिससे कि आपके शरीर में बदलाव आएगा यार। अगर आप नहीं खाते हो, मेरी बातों को मान के चलना दोस्त, एक महीने के अंदर आप देख लोगे शानदार डाइजेशन होगा। आपका कमेंट यही आएगा, दिनेश भाई वाकई में आपने बहुत सही चीज बताया था, उसे मैंने फॉलो किया, आज बहुत अच्छी खासी मेरी जिंदगी कट रही है। जो भी कुछ घर में अच्छी अच्छी चीजें पकवान बनते हैं, बहुत अच्छी अच्छी चीजें बनती है, खाता हूँ या दाबता हूँ, कोई टेंशन नहीं होता, अच्छे से डाइजेस्ट भी हो जाता है। तो इतनी सारी चीजें हैं दोस्त, सारी चीज फॉलो कर लेना। उम्मीद करता हूँ दोस्त video अगर अच्छा लगा है तो video पे लाइक कर देना, और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बगल में लाइक घंटी से जरूर प्रेस कर लेना। और अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो मेरा इंस्टाग्राम यूजर नेम ये है डी के हेल्थ ग्यारह, जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, क्योंकि वहाँ तबाही मचने वाली है दोस्त। जल्द ही थोड़ा वेट कर रहा हूँ कुछ अच्छी चीज़ों का, ठीक है। तब तक मिलते हैं किसी नेक्स्ट video को लेकर, तब तक के लिए।